नमस्कार बच्चों, कवक। कवक का वीडियो शायद नहीं गया हुआ आपके पास। परपोषी जीवों में कवक का जीव जगत में बहुत अद्भुत स्थान है, क्योंकि कवक एक मृतोपजीवी, जहाँ सड़े गले पदार्थ होते हैं उन पे जाकर के उगता है मोस्टली जगहों पे। बेटा कवक है ये नम रोटी, सड़े गले पदार्थों पे कवक को आपने देखा होगा। इसमें छत्रक, मशरूम, कुकुरमुता, टोड स्टूल, टोड स्टूल यानी जब एक टोड होता है, मेढक होते हैं जहाँ पे पाए जाते हैं, तो वहाँ पे स्टूल मतलब उसका टॉयलेट वहाँ पे पड़ा रहता है, तो वहाँ पे वो फंजाई उग जाते हैं। इंग्लिश में बेटा फंजाई बोलते हैं इसको, इंग्लिश वर्ड फंजाई है इसका। सरसों को पत्तियों को सफ़ेद धब्बे देखा होगा तो परोपजीवी फंज, फंजस मिल जाएंगे। कुछ एक कोशिकीय सजी यीस्ट का उपयोग रोटी और बियर बनाने के लिए किया जाता है। तो देखो कवक फायदेमंद भी है, नुकसानकारक भी है, दोनों तरह के हैं। अन्य फायदा बहुत ज़्यादा है इसे बेनिफिट बेटा। अन्य फंजाई पौधों तथा जंतुओं के रोग के कारण होते हैं। उदाहरण के लिए गेहूं का कीट रोग पक्सीनिया के कारण होता है। कुछ फंगल जैसे पेनिसिलियम, पेनिसिलियम एंटीबायोटिक, एंटीबायोटिक उनको कहते हैं जो हम दवाओं के रूप में लेते हैं, जो कोई भी बैक्टीरिया वायरस इन्फेक्शन हुआ होता है, संक्रमण हमारे बॉडी में, तो उसको रोकता है। जंतु पौधों पर पाया जाता है। गर्म तथा नम स्थानों पर सरलता में उग जाते हैं। क्या आपने कभी सोचा कि हम अपने भोजन के रेफ्रिजरेटर में क्यों रखते हैं? बेटा रेफ्रिजरेटर में भोजन को इसलिए रखते हैं कि वहाँ पर कवक ना लग जाए। ये ज़्यादा गर्म जगहों पे या ज़्यादा ठंडे जगहों पे रहते हैं, ये नम जगहों पे, मिट्टी पे, नम जगहों पे पाए जाते हैं। आप घर में कहीं जाए ना, ब्रेड या पाव घर में फेंक दो नम वाला स्थान पे, देखो दूसरे दिन वो काले काले लग जाएंगे, वाइट वाइट लग जाएंगे, फंगस दोनों तरह के लग जाएंगे उसमें। ये खराब कर देते हैं खुराक को। फंजाई तंतुमयी होता है। तंतुमय मतलब होता है तंतु, फाइबर जैसे ऐसे। इनको बेटा हम हाइफी कहते हैं, हाइफी कहते हैं तंतु में। लेकिन ईस्ट जो एक कोशिकीय होता है, इनका अपवाद है, ये एक कोशिकीय होता है। ये लंबी पतली धागे की तरह संरचना है, जिन्हें कवक तंतु कहते हैं। कवक तंतु के जाल को कवक जाल कहते हैं, मैंने अभी बताया। एक को तंतु कहेंगे और सभी को एक साथ हम कवक जाल कहेंगे। एक कवक जाल बन गया बेटा, माइसीलियम कहते हैं इंग्लिश में। कुछ कवक तंतु सतत नलिकाकार जिसमें बहुकेंद्रिक कोशिका द्रव्य भरा होता है, जिन्हें सकोशिकीय कवक तंतु कहते हैं। अन्य कवक तंतुओं में पटी होते हैं। फंजाई की कोशिका भित्ति काइटिन तथा पॉलीसेकेराइड की बनी होती है। सही बात है, इसकी कोशिका भित्ति फंजाई की किसकी, काइटिन तथा पॉलीसेकेराइड की बनी होगी। अधिकांश फंजाई परपोषित होते हैं। वे मृत बस्ट्रेटस में से घुलनशील कार्बनिक पदार्थ को अवशोषित करते हैं। बस्ट्रेटस बेटा इसका मतलब होता है मृत सड़े गले पदार्थ को कहा जाता है, अतः इन्हें मृतोपजीवी कहते हैं। मृतोपजीवी जो पाए जाएंगे मृत पदार्थों पे, जो फंजाई सजीव पौधा तथा जंतुओं पर निर्भर करते हैं उन्हें परोपजीवी कहते हैं। मृतोपजीवी होते हैं जो सड़े गले पदार्थों पर पाए जाएंगे, परोपजीवी होते हैं जिसके किसी सजीव के ऊपर निर्भर होते हैं। ये शैवाल तथा लाइकन के साथ साथ सजीवी होते हैं। लास्ट डे बताया था मैंने लाइकन के साथ दोनों। फंजाई में जनन कोशिका खंडन, बेटा खंडन प्रजनन की बात कर रहे हैं हम। खंडन मतलब कोई भी टूट गया, ये टूट गया, अलग होकर के नया बना लेगा। विखंडन जितने टूटेंगे उतने बनेंगे। मुकुलन मतलब होता है इनके शरीर की सतह से ईस्ट जैसे है तो ये ईस्ट की कोशिका से ऐसे मुकुलन बनेगा, फिर अलग होकर के नया बना लेगा, ये अलग हो जाएगा तो नया बना लेगा, ऐसा। अलैंगिक प्रजनन के द्वारा होता है, जीवाणु कोनिडिया के द्वारा। कोनिडिया भी एक केंद्रक होते हैं और केंद्रक अलग होकर बनाते हैं, अथवा धानी बीजाणु अथवा चल बीजाणु के द्वारा होता है। लेकिन सुनना बच्चों, फंजाई में लैंगिक प्रजनन ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लैंगिक प्रजनन की बात करें, ये लैंगिक प्रजनन जो देखोगे आप इसके अंदर, ये कैसे होता है थोड़ा सा इसको मैं समझा रहा हूं, सुनना मेरे बच्चों। इसके अंदर कोई भी दो युग्मक आते हैं, एक युग्मक नर युग्मक हो गया, मानो इसमें मैं पूंछ लगा दिया, नर युग्मक है, इसमें ये मादा युग्मक है। ये दोनों आपस में जुड़े, इसका केंद्रक खाली जुड़ता है, केंद्रक, इसका कोशस नहीं, तो उसको हम कहते हैं केंद्रक संलयन। सॉरी, पहले प्लाज्मोगेमी होता है बेटा, नॉट केंद्रक, केंद्रक नहीं, सिर्फ क्या इसका होगा, प्लाज्मोगेमी होगा, कोशिका रस जुड़ेगा, केंद्रक नहीं, तो उसको हम कहेंगे प्लाज्मोगेमी। फिर बेटा इसका केंद्रक जुड़ जाएगा, ये जुड़ गए, पहले केंद्रक अलग अलग रहेंगे, पहले केंद्रक अलग अलग रहेंगे। एक मिनट, पहले फिर से मैं करा देता हूं आपको, रुक जाओ, सॉरी, ये रहा बेटा। चलो इसके अंदर केंद्रक आया, इसके अंदर भी केंद्रक आया, दोनों आपस में जुड़े, ये केंद्रक आ गया, लेकिन अभी कैरियोगेमी नहीं हुआ, कैरियोगेमी मतलब प्लाज्मोगेमी हुआ, खाली कोशस मिल गए एक दूसरे के, तो इसको हम कहते हैं प्लाज्मोगेमी, ऊपर लिखा है प्लाज्मोगेमी। फिर आपस आगे आके देखोगे तो अब केंद्रक भी ज्वाइंट हो गया, अब इसको कहेंगे हम केंद्रक संलयन। फिर इसका बेटा अब टू एन हो गया है, अब टू एन मतलब डिप्लॉइड बोलते हैं, अब इसका मियोसिस होगा, अर्धसूत्री विभाजन, एन एन बनेंगे और यही अलग होकर के फिर नया सजीव बना लेंगे। तो कितने अवस्था है, प्लाज्मोगेमी, केंद्र संलयन और मियोसिस बोलते हैं इसको, मियोसिस लिखा है ना, ये रहा मियोसिस। तीन क्रियाएं इसके अंदर होती है बेटा। इसको चार क्लास में डिवाइड किया गया है, चार क्लास में।
कौन कौन से? Phycomycete, ascomycete, basidiomycete, deuteromycetes. Phycomycetes, asidiomycetes, ascomycetes, basidiomycetes and deuteromycetes. ये पाँच प्रकार में इनको बांटा गया है, चार भागों में। पहले हम फाइकोमाइसिटीज पढ़ेंगे। का देखो, आवास और प्रजनन के आधार पर बांटा गया। ये कहाँ पाए जाएँगे? जलीय आवास में, गड़ी सड़ी लकड़ियों पे, नम सीलन भरे स्थान पर, ऐसे सब जगहों पे पाए जाते हैं। इनमें अपटीय एवं बहुकेंद्रिकी होता है। अपटी मतलब देखो बेटा, ये रहा, ये इसका माइसेलियम हाइफी। अपटी मतलब बीच में लाइनिंग नहीं होती है, और बहुकेंद्रीय मतलब इसी के अंदर बहुत सारे केंद्रक होते हैं। देखो ये रहा, तो इसको हम अपटीय और बहुकेंद्रीय बोलते हैं। ठीक है, अगर इसी में ना बेटा ये पट होए ऐसा, तो उसको हम कहेंगे क्या? पटीय। इसके बाद वाला पटीय आएगा। तो इसमें अपटीय होता है, बहुकेंद्रिक। अलैंगिक जनन चल बीजाणु द्वारा होता है अथवा अचल। चल बीजाणु मतलब जो हवा में उड़ सकते हैं, अचल मतलब जो एक ही जगह रहते हैं। ये बीजाणु धानी में अंतर्जातीय उत्पन्न होते हैं। ये दो युग्मकों के संलयन से युग्माणु बन जाते हैं। बता दिया था मैंने पहले ही। अभी दो बनेंगे, दोनों जुड़ेंगे, युग्मनाणु बनाएँगे, युग्मनज, फिर वही अर्धसूत्री विभाजन होगा। देखो युग्माणु बनाते हैं, इस युग्मकों का आकार की जैसे संयुग्मता अथवा विषम युग्मता होते हैं। सामान्य उदाहरण है म्यूकर, राइजोपस, रोटी के कवक। राइजोपस रोटी पे पाया जाता है कवक, उसको कहते हैं। अल्बिगो सरसों पर पाया जाता है, उसको कहते हैं, सॉरी। एस्कोमाइसिटीज बच्चों, एस्कोमाइसिटीज जो होता है ये सामान्यतः थैली फंजाई कहते हैं, ये आपको बहुत कम पाए जाते हैं। एस्कोमाइसिट एक कुस्की जैसे सैक्रोमाइसिस के अलावा बहुकुस्की जैसे पेनिसिलियम होता है, मृतोपजीवी अपघटक, परजीवी, पशु बिष्टा, पशु बिष्टा मतलब पशु जो मल करते हैं ना बेटा, उसमें पाए जाते हैं, इसके लिए हम उसको पशु बिष्टा लिखा हुआ था। ठीक है, अभी है कवक जल शाखित होते हैं। एक मिनट, थोड़ा सा इनको थोड़ा सा और उस पे करने दो, इस पे, हम्म, ठीक है, हाँ, उगने वाले होते हैं। कवक जल शाखित तथा पटी होते हैं। अलैंगिक बीजाणु कोनिडिया होता है। विशिष्ट कवक जाल कोनिडियोफोर्स होता है। कोनिडियोफोर्स देखो इसको बोलते हैं। यहाँ पर ना ऐसा कोनिडिया बनते हैं, ये इस तरह से रचना बनाए तो उसको हम कोनिडियोफोर्स कहते हैं। सब में केंद्रक होंगे। ये कोनिडियोफोर्स देखो, कोनिडियोफोर्स, कोनिडियो, ये बीज रही बहिर्जात रूप से उत्पन्न होते हैं। मैंने बहिर्जात मतलब इसके ऊपर ही तो बनाया है, देखो इसके बाहर बनाया, अंदर नहीं बनाया मैंने। बहिर्जात होते हैं। ये कोनिडिया अंकुरित करके कवक जाल बनाते हैं। लैंगिक बीजाणु को एस्कस कहते हैं। एक बीजाणु को हम एस्कस कहेंगे, एस्कस।
अब बहुवचन का ऐसा ही कहते हैं, बहुवचन बहुत सारे हो तो ऐसा ही कहेंगे उनको, एस्कस एक वचन होता है। ये जिस पे होते हैं उसको एस्कोकार्प कहते हैं। और कहाँ देखने को मिलेगा बेटा फलन का इसको? एस्परजिलस में, क्लेविसेप में, न्यूरोस्पोरा। न्यूरोस्पोरा क्या होता है आगे हम बायोटेक्नोलॉजी में स्टडी करेंगे इसके बारे में। और इसमें मॉरिल और ट्रफल तो खाया जाता है बेटा। चलो ये हो गया बेसिडियोमाइसिटीज। बेसिडियोमाइसिटीज का ज्ञात समान रूप से मशरूम ब्रैंकेट फंजाई कहते हैं, ये पफ बॉल कहते हैं, ब्रैंकेट फंजाई। ये मिट्टी में लट्ठे वृक्ष के ठूठों पर, ठूठों मतलब टिप पे जो वृक्ष के टिप पार्ट होता है ना, जो सड़ने लगता है उस पर, सजीव पादप के अंदर परोपजीवी में उगते हैं। किट तथा स्मट डिजीज करते हैं। ये पटी होते हैं, पटी मतलब समझ में आ गया, ऐसा केंद्रक होता है सब में बेटा। इसमें अलैंगिक बीजाणु प्राय नहीं होते, सही बात है, अलैंगिक बीजाणु, लेकिन कायिक प्रजनन खंडन विधि द्वारा करते हैं, टूट जाए अलग हो जाए बना। लैंगिक प्रजनन अंग नहीं होते, लेकिन प्लाज्मोगेमी विभिन्न स्ट्रेनों वाली कायिक कोशिकाओं से या जीन रूपी संलयन में होती है। एक जैसी कोशिकाएँ होती है ना, उनसे लैंगिक प्रजनन संलयन होता है। द्विकेंद्रकी बनते हैं, बेसिडियम बनता है, वो जैसे एस्कस बनता है ना तो उसमें बेसिडियम बनता है इसमें, लेकिन अंदर बनता है बेटा, इसके अंदर, बॉडी के अंदर केंद्रक संलयन होता है, कैरियोगेमी बनती है, मियोसिस होता है, वही पीछे बताया था, बेसिडियम बीजाणु बन जाते हैं और फिर बेसिडियम बहिर्जात अलग हो जाते हैं। इसके उदाहरण है एग्रिकस मशरूम जो खाते हैं हम, अस्टिलोगो एंड पक्सिनिया, ये रोग करते हैं। सबसे लास्ट जो है बेटा इसका ये है ड्यूटेरोमाइसिटीज। ड्यूटेरोमाइसिटीज ये एक ऐसा इसका फंजाई का ग्रुप है जिसको सबसे जो कचरा सबसे मिलता गया ना वर्गीकरण करते समय, उनको रखते गए इसी में। फिर इसमें से देखेगा अरे भाई लैंगिक प्रजनन इसमें, इसमें देखो लैंगिक प्रजनन नहीं होता है, इसमें देखो लिखा है ना अपूर्ण कवक है, अपूर्ण, ये अलैंगिक प्रजनन करता है। इसमें अगर लैंगिक प्रजनन देखा गया ना तो उठा करके देखो अरे भाई इस तो इस इसका ग्रुप का नहीं है, उठा करके इसको रखो कहीं, कहाँ, बेसिडियोमाइसिटीज में, एस्कोमाइसिटीज में, उसमें ले आकर रख दो, एस्कोमाइसिटीज में, बेसिडियोमाइसिटीज में रखो। तो इसमें देखो इसलिए लिखा है, जब इस फंजाई की लैंगिक प्रावस्था की खोज होती है, पहले लैंगिक प्रजनन सबको उठा कर रख दिया, कुछ नहीं मिला, तो जब लैंगिक प्रजनन की व्यवस्था खोजी तब उनको उसके उचित वर्ग में रखा जाता है कि ये बेसिडियो का है कि एस्को का है कि आ, किसका है ना, आ, कि फाइकोमाइसिटीज का है, किसका है। ये भी संभव है कि अलैंगिक का कायिक प्रजनन की अवस्था एक साथ दे दिया जाता है। ड्यूटेरोमाइसिटीज में रखा जाए कि किसमें रखा जाए वो उस समय डिपेंड है। सारे कचरे इसमें रख दिया जाते हैं बेटा, लैंगिक प्रवस्था को दूसरे वर्ग में। बाद में जब उनको पहले देखो अलैंगिक प्रजनन के आधार पर लैंगिक प्रजनन का इसमें रख दिया, फिर बाद में देखा कि नहीं लैंगिक वाले ये तो आती है इसमें, फिर उठा कर रखा जाता है, इसलिए बोला।
बाद में जब उनको अनुबंधों कड़ी का पता चलता है तो फंजाई की उचित पहचान की जाती है तो ड्यूटेरोमाइसिटीज से निकाल करके उनको एक बार ड्यूटेरोमाइसिटीज के सदस्यों के लैंगिक प्रकार का पता चल जाए तो उसको एस्कोमाइसिटीज या बेसिडियोमाइसिटीज में सम्मिलित किया जाता है। ड्यूटेरोमाइसिटीज केवल अलैंगिक बीजाणु द्वारा ही कोनिडिया बनाते हैं और जनन करते हैं। ये कवक जलपटीय, जालपटीय एवं शाखित होता है। इसके कुछ सदस्य मृतोपजीवी और परजीवी होते हैं, बराबर अपघटक होते हैं। ये खनिज चक्रण में भी सहायता करता है, जैसे ऑल्टरनेरिया, कोलियोट्राइकम, ट्राइकोडर्मा। बेटा फंजाई आपका पूरा हो गया, ये चैप्टर भी पूरा हो गया आपका। अब इसके क्वेश्चंस आपको करने हैं।